तो काफी सारी smart watches का हम रिव्यू करते हैं आज थोड़ी सी different smart watch हमार पास आई वी है यह आती है firebolt की तरप से firebolt tank 2000 रुपे में launch हुई थी अब इसकी pricing increase होके 3000 रुपे हो चुकी है purchase link नीचे पर available है आप check out कर सकते हो tank नाम से आप समझ चुके होंगे watch की build है काफी rugged होने वाली है मतलब outdoor में बिना किसी प्रहशानी के आप इसे use कर सकते हो मतलब normal watches से इसकी build थोड़ी सी better है outdoor friendly आप बोल सकते हो तो अगर आप एक smart हो चलेना चाहते हैं इसकी build काफी अच्छी हो प्राइजिंग अपर मैंशन है 11999 रुपी स्टॉप कर लेते हैं इसकी unboxing सबसे टॉप में है इसकी यूजर मैनुवल यह रही मेन वाच एक पोगो भीन वाली मैगनेटिक चार्जिंग केबल एंड में कुछ सब्सक्रिप्रिप्शन कार्ड तो वाच कर लाता है टोटली पॉली कार्बोनेट बिल्ड राइट प्राइट मिसका क्राउन बटन है माइक्रोफोन एक फंक्शन बटन जिसको प्रेस करके आप डिरेकल स्पोर्स मोड पर एंटर कर सकते हो तो वाच का नाम टैंक है तो बिल्ड इसकी काफ़ी रगेड है लैफ पार में इसका स्पीकर रंट पीछी के पर इसका सैंसर एंड चारजिंग पिंस है strap देखा चाहे तो काफी simple सा strap इसमें provide किया गया है यह काफी soft भी है बकल इसका metal build है तो इसका weight हम check out कर लेते हैं only 43 gram इसका weight है तो watch काफी lightweight है क्योंकि यह plastic build है that's why इसका weight कम है अगर यहां पर metal का support होता तो weight इसका और भी ज्यादा होता तो watch कौन करके इसकी app के साथ हम setup कर लेते हैं app है dafit to add तो यहां पर model लिखा वा चुका है इसमें हम कर देते हैं click watch single click में pair हो चुकी है तो 1.85 inch की 2040 by 2080 pixel resolution की TFT displays में दी गई है जिसके color ठीक आते हैं TFT के सबसे 46.99 mm इसका dial size है display के bezels काफी कम है चारों तरब से bezel का size same है outdoor में इसकी visibility काफी ठीक है क्योंकि brightness काफी अच्छी है इसकी race to wake के feature थोड़ा और fast हो सकता था थोड़ा सा slow मुझे लगा 4-5 दिन का battery backup आपको से मिल सकता है अगर आप इसको normal use करते हैं अगर आप इसकी calling को काफी heavily use करते हैं तो आपको इसमें तकरीबन एक दिन का battery backup मिल जाएगा IP67 की इसमें rating दी गई है तो हाले के फोले के water splash and sweat से इसमें कोई भी issue नहीं आएगा तो हाथ में पहनने के पाद watch का look काफी cool आ रहा है digital crown का support है तो इस ब्रण से आप watch face वगरा change कर सकते हो और कुछ other task भी आप perform कर सकते हो से sport का यहां पर बटाने है तो इसको प्रेस करके आप डिरेकल स्पोर्स मोड पर एंटर कर सकते हो तो 123 स्पोर्स मोड प्रवाइड किये गए है ui and touch response देखा जाए तो काफी smooth है जैसे आप देख सकते हो बिल्कुल भी लैक मुझे इसमें फील नहीं हो रहा है उपर इसका drop-down menu जहां पर bluetooth calling brightness control menu style तो four menu styles में दिये गए है लिस्ट व्यू प्रेजेंट हो गया है हल्म नी कॉम्ब तो लिस्ट व्यू हम रहने देते हैं यहां पर e-card का option है तो instagram का qr-code में आप एड किया हुआ है आप फोन पे google पे social media के qr-code यहां पर एड कर सकते हो जो एक plus आप एक्टिविटी का यहां पर फोन कॉल कॉप्चन यानि ब्लूटूथ कॉलिंग का तो रिसेंट कॉल आप चेक कर सकते हो डाइल पर यहां पर दिया गया एक नमबर हम डाइल कर लेते हैं तो इसके speaker की loudness काफी में ठीक लगी कॉन्टेक्ट भी आप इसमें एड कर सकते हो 8-10 एक कॉन्टेक्ट कम कॉल कर लेते हैं और चेक कर लेते हैं इसका Bluetooth कॉलिंग कैसा होगर करती है हेलो ममी मैं वास से बात कर रहा हूँ आवाज कैसी आ रही है मेरी बिल्कुल क्लियर है अच्छा ठीक है ओक के बाई तो call response इसका ठीक है अभी मैं कमरे में हूँ तो आवास थोड़ी सी गूंज रही है इसके बाद heart rate, stress monitoring, sleep tracking, blood pressure and SPO2 को हम चेक आउट कर लेते हैं सबसे पहले हम चेक करेंगे heart rate को तो यहां पर 71 के आसपास आ रहा है यहां पर 70 के आसपास आ रहा है तो data यहां पर काफी close आ रहा है अब चेक करते हैं SPO2 तो दोनों में 99 परसंट आ रहा है तो data यहां पर बिल्कुल accurate आ रहा है मेसेज़े शटर म्यूजिक प्लेयर का भी उप्शन है तो अपने फोन की मुचिक को अपनी वाच में या प्ले कर सकते हो इसे प्ले हो गया नेक्स्ट प्रीवियस वॉल्यूम अब भी आप कर सकते हो स्पीकर की लावडनेस काफी ठीक है रिलैक्सेशन के यहीं वोइस का अप्षिन है तो अपने फोन के वोईस अप्षिस्टन को अपनी वॉस से कमांड कर सकते हो तो AI वोईस इसका काफी ठीक परफॉर्म करता है अलाम स्टाफ वॉस साइकल ट्रैकिंग यानी फीमेल यहां पर ऑप्षिन भी दिया गया है फ्लैशलाइट फाइन फोन गेम स्वीस में इन बिल्ट है फ्लॉपी हो गया 2048 पैटल शिप कैलकुलेटर भी इसमें प्रोवाइट किया गया है अच्छी बात है एंड सेटिंग ऑप्षिन तो दौफिट आपकों कावी सारी वीडियो में कवर कर चुके हैं इसके होम पेज में या सभी फिटनेश चेक आउट कर सकते हो अगल ऑप्षिन वाच का वाच फेसे प्र इसमें च्टम वाच फेस का भी सपोर्ट है अपनी वाच पे यहां से कॉंटेक्ट को अप एड कर पाओगे अपनी वाच पे अधरस में कुछ और ऑप्षिन अविलिबल है इसके लोग गुगल फिट एप या एपल हेल्थ के साथ फिटनेश डेटा को सिंग कर सकते हो तो अब बात कर लेते हैं वाच के सेंसर का यह कैस अचा परफार्म गरती है सिपीक फूट उप पर ट्र Peak काउंटर में पी यह तगड़ा परफार्म गरती है लाजी जीचें उठाता इसने उतनी ही टाइनिमिंग इसमें मेजर इसके लएब बनत्र प्रेशव उपके नहीं मैं कर सकते हो व prag टो सिरिफ एक इडेया के लिछ की यूज करें तो अगर कोई सीरेस मेडिकल कंडिशन है आपकी फैमिली में तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें वाच की कावी सारे चाहियों के वहने बात कर ली कुछ इसकी कम्या भी है जैसे कंपरीन इसका नम टैंक रखा है बिल्ड इसकी प्लास्टिक की दिया है तो थोड़ा समाल के हैं आपको वाच को यूज करना पड़ेगा नॉर्मल वाच की तरह क्योंकि ये नॉर्मल वाची है सिर्फ नाम यहां पर टैंक रख दिया गया है तो अब इंदलाश बाद आती कि आपके वाच को पर्चेस करना चाहिए नहीं करना चाहिए तो मैं वह लू तो अभी इसकी प्राइजिंग बढ़ चुकी है बट अगर आपको वाच पचीस सो दो जारूपए की मिलती है तो डैफिनिटली आप इस वाच को चेक आउट कर सकते हो वाच अपने प्राइस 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 करना चाहता है तो अगर कोई नया यूजर इस वाच को स्क्राइब करके बेल नोटिक्शन को अन्विर दीजिए तो मेरा नाम है रितिक और मैं मिल तॉप से अपने नेक्स्ट वीडियो में